NIFTY में आज एक डोजी टाइप का कैंडल हमको देखने मिला। अब क्या होता है डोजी, ये हम समझें तो जहां पे ओपन और क्लोज दोनों एक ही एक ही जगह हो उसे डोजी कहते हैं। जैसे हम लोग ये देख सकते हैं कि जो ओपनिंग थी आज NIFTY में वो 17,220 की थी और जो क्लोजिंग है वो 17,213 की है, सिर्फ सात पॉइंट सात पॉइंट का गैप है। तो हम ये देख सकते हैं कि बायर और सेलर दोनों न्यूट्रल रहे, उन्होंने कोई सेंटीमेंट नहीं बनाया कि वो कहाँ जा सकते हैं। नमस्कार, मैं अजीत सिंह स्वागत करता हूं आपके चैनल Thakur Capital में। हम देख रहे हैं Daily Market Review. NIFTY और बैंक NIFTY का परफॉर्मेंस क्या हो सकता है आने वाले दिनों में, हम समझने की कोशिश करेंगे Technical चार्ट की हेल्प से। हम देख रहे हैं डेली चार्ट और डेली चार्ट में हम लोग ये देख सकते हैं कि कल के दिन एक गैप अप ओपनिंग थी और गैप अप ओपनिंग के साथ ही साथ NIFTY ने एक ट्रेंड लाइन जो एक डाउन ट्रेंड था उसको ब्रेक किया था। तो अब ये समझने की हम कोशिश करें कि किस तरीके से आगे के एक्शंस हो सकते हैं, जिस तरीके से NIFTY का बिहेवियर है। देखें तो NIFTY ने एक बराबर 50% का रिट्रेसमेंट लिया था प्रीवियसली, ये हम लोग ये चेक कर सकते हैं 27 दिसंबर को। जो देखें तो जो लो प्रिंट हुआ था 16,410 पे, वहां से एक अप ट्रेंडिंग मूव आया 17,155 का। मतलब ये देख सकते हैं कि 700 पॉइंट की एक रैली आई अपसाइड में और वहां से NIFTY ने वापस इसको 0.382% का एक रिट्रेसमेंट लिया, हम लोग ये चेक कर सकते हैं, और वहां से वापस NIFTY अप ट्रेंडिंग हो गई। अब देखें तो जिस तरीके का बिहेवियर है, NIFTY को और एक बार एक हायर लो स्टैब्लिश करना है एक डेली टाइम फ्रेम पे। हम लोग ये चेक कर सकते हैं अगर यहाँ से वापस NIFTY डाउन साइड में आती है तो 17,000 के लेवल्स या 17,000 के लेवल्स हम लोग देख सकते हैं NIFTY को, जहां से एक हायर लो स्टैब्लिश करने के बाद वापस NIFTY अप ट्रेंडिंग हो जाए। हम लोग ये चेक कर सकते हैं कि ये जो मूवमेंट है वो इस तरीके का हो सकता है, जिस तरीके से यहाँ पे एक हाई बनाया, एक फिर यहाँ पे एक लो बनाए कहीं और फिर वापस एक ब्रेकआउट दे दे। इस तरीके से हम लोग NIFTY को जाता हुआ देख सकते हैं, जिस तरीके का बिहेवियर पहले हमने NIFTY में हमेशा देखा है। अब बात करें हम लोग आर्ली टाइम फ्रेम पे कि क्या हो रहा है, तो लोग ये देख सकते हैं किस तरीके से एक लो बना था, एक हाई बना था, एक हायर लो बनाया था और वापस आज NIFTY ने एक गैप अप ओपनिंग की और उस गैप अप ओपनिंग को सस्टेन किया है। हम लोग ये चेक कर सकते हैं दो दिन से, दो ट्रेडिंग सेशन से कंटिन्यू, कंटिन्यू NIFTY ने एक गैप अप ओपनिंग को सस्टेन किया है। यहाँ पे देखें कि अगर NIFTY दो दिन से ऊपर नहीं जा रही है तो एक हायर लो स्टैब्लिश करने की कोशिश कर सकता है डेली चार्ट पे और फिर वापस हम लोग एक अपसाइड का मूवमेंट NIFTY में देख सकते हैं। वीकली चार्ट्स की बात करें तो इस वीक में अभी तक NIFTY 1.23% 209 पॉइंट प्लस है पूरे वीक में। तो पूरे वीक का भी हम लोग ये देख सकते हैं किस तरीके से पूरे वीक में एक डाउन ट्रेंड था और उस डाउन ट्रेंड को ब्रेक करते हुए इस इस वीक ने एक ब्रेकआउट देने की कोशिश की है और ब्रेकआउट दिया है। हम लोग ये चेक कर सकते हैं किस तरीके से ब्रेक किया है। अब यहाँ पे अगर रेजिस्टेंस लेके वापस एक हायर लो स्टैब्लिश करें, डेली चार्ट में लोग देख सकते हैं जो प्राइस एक्शंस हैं वो हमको समझाने की कोशिश करेंगे, क्लियरली बताने की कोशिश करेंगे कि NIFTY कहाँ पे आगे मूवमेंट कर सकता है। तो एक हायर लो स्टैब्लिश होगा ऐसा लगता है डेली चार्ट में इस नज़दीक में, यहाँ पे कहीं ना कहीं 50 परसेंट के नज़दीक में, 0.618 परसेंट या 50 परसेंट के नज़दीक में, तो हम लोग 17,000 का लेवल्स देख सकते हैं NIFTY में। अब बात करें हम लोग मंथली चार्ट पे कि क्या रहा NIFTY का परफॉर्मेंस, तो देखिए तो एक डोजी टाइप का कैंडल प्रिंट हो रहा है इस मंथ में, मतलब दिसंबर मंथ में, और एक दो ट्रेडिंग सेशन बाकी है इस वीक में। आज वेनसडे है, थर्सडे और फ्राइडे, तो ये कैंडल एक क्लोज होगी पूरे मंथ की और एक कैंडल हमको बताने की कोशिश करेगी कि मंथली बेसिस पे बायर सेलर क्या कर रहे हैं। अभी देखें तो न्यूट्रल है जो बायर सेलर है, जहां पे ओपन हो रहा है वहीं क्लोज करते हुए हमको दिख रहे हैं। प्रीवियसली हम लोग देख सकते हैं किस तरीके से बायर एग्रेसिव थे, वो कंटिन्यू मार्केट को एक अप ट्रेंडिंग मूव में लेके जा रहे थे, कंटिन्यू अप ट्रेंडिंग मूव। और यहाँ पे देखें तो थोड़ा सा उन्होंने एक पाउस लिया है, एक स्टॉप लिया है। अब बात करते हैं हम लोग बैंक NIFTY की। बैंक NIFTY में कंटिन्यू प्रेशर बना हुआ है। बैंक NIFTY उतना एग्रेसिव नहीं है कंपेयर टू NIFTY जितना NIFTY में मूवमेंट है। आज देखें तो गैप डाउन ओपनिंग रही बैंक NIFTY में और 138 पॉइंट माइनस रहा बैंक NIFTY. एक आर्ली कैंडल्स पे देखें तो एक लो बनाया था, एक हाई बनाया, एक हायर लो बनाया और वापस एक रेजिस्टेंस लेता हुआ दिख रहा है हमको आर्ली कैंडल्स पे। इस रेजिस्टेंस को ब्रेक नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे लोग देखें जहां पे भी एक वापस हायर लो स्टैब्लिश करेगा, मतलब यहाँ पे बैंक NIFTY वापस एक नियर नज़दीक में नीचे आके एक हायर लो स्टैब्लिश करेगा और उसके बाद वापस अप ट्रेंडिंग मूव ले सकता है। अब बात करें हम लोग वीकली चार्ट्स पे, तो वीकली चार्ट में ये देख सकते हैं कि बैंक NIFTY एक सपोर्ट जोन पे ट्रेड कर रहा है, एक सपोर्ट जोन पे ट्रेड कर रहा है और यहाँ पे एक छोटे टाइम फ्रेम पे हमको डाइवर्जन भी देखने मिल सकते हैं। तो हम लोग ने हमेशा स्ट्रेटेजी जिस तरीके से हम लोग डिस्कस करते हैं, हमने वहाँ पे हमेशा कोशिश की है RSI price price actions candles के साथ किस तरीके से डाइवर्जन हमको दिखते हैं, तो ज़रूर आप वो देखना। और बात करें हम लोग वीकली चार्ट पे, तो उन्होंने कहा कि एक, एक सपोर्ट जोन पे बैंक NIFTY ट्रेड कर रही है और इस सपोर्ट जोन में कंटिन्यू अगर सपोर्ट ब्रेक होता है तो हम लोग ये देख सकते हैं कि thirty four thousand, thirty, thirty three thousand nine hundred का लेवल अगर ब्रेक होता है तो हम लोग बैंक NIFTY को ज़्यादा नीचे जाता हुआ देख सकते हैं। जिस तरीके से इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन के डेटा आ रहे हैं और जिस तरीके से एक इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा, इसका जो न्यूज़ है वो कंफर्म करता है कि बैंक NIFTY में एक प्रेशर बनाए हुए हैं और जो कोविड के जो केसेस वापस बढ़ रहे हैं तो वहाँ पे भी एक प्रेशर क्रिएट करता है कि जो लॉकडाउन है अलग-अलग कंट्रीज़ में हो रही है, तो वहाँ पे एक प्रेशर बना हुआ है पूरे मार्केट पे और बैंक्स पे ज़्यादा प्रेशर बना हुआ है क्योंकि अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ते हैं तो पैसे, पैसे महंगे मिलेंगे और बैंक को वापस पैसे लोगों को देने में दिक्कत होगी। तो क्योंकि पैसे आज सस्ते हैं, ईजी लिक्विडिटी है, तो मार्केट में लोग ईजिली पैसे ले रहे हैं। बात करें मंथली चार्ट पे, तो मंथली चार्ट पे अभी तक बैंक NIFTY में 649 पॉइंट बैंक NIFTY माइनस रहा है। अब बात करते हैं लोग ईएमएस पे। ईएमएस में देखें तो NIFTY five EMA, thirteen EMA, twenty EMA, हर ईएमएस के ऊपर है, एक पॉजिटिव सेंटीमेंट है। बात करें वीकली चार्ट्स में तो वीकली चार्ट्स में देखें तो फाइव ईएमए के ऊपर है NIFTY, thirteen EMA, twenty EMA के नीचे है। और यहाँ पे देखें तो हर एक हायर लो स्टैब्लिश करता हुआ हमको दिख रहा है वीकली चार्ट्स पे NIFTY. बात करें मंथली चार्ट की तो मंथली चार्ट में अभी भी फाइव ईएमए के ऊपर चल रहा है NIFTY, तो एक अच्छी चीज़ है ये। RSI देखें तो 72 है। वीकली चार्ट में देखें तो RSI ये 60 और 40 के बीच में आ गया, तो एक साइडवेज जोन क्रिएट करता हुआ हमको दिख रहा है। अब बात करते हैं हम लोग बैंक NIFTY की कि बैंक NIFTY बड़े टाइम फ्रेम पे और ईएमएस पे क्या लग रहा है। डेली चार्ट की बात करें तो thirteen EMA, twenty EMA, two hundred EMA हर ईएमए के नीचे है, तो एक प्रेशर हमको देखने के लिए मिल रहा है चार्ट्स पे ही कि बैंक NIFTY में कितना प्रेशर है कि बैंक NIFTY 200 ईएमए के नीचे जा चुकी है डेली चार्ट्स में। बात करें हम लोग वीकली चार्ट्स की तो वीकली चार्ट्स में 50 ईएमए के ऊपर सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है इस वीक में बैंक NIFTY, जो एक पॉजिटिव संकेत है, मगर thirteen EMA, twenty EMA, five EMA हर ईएमए के नीचे है वीकली चार्ट्स में, तो जो बड़ा टाइम फ्रेम है वो नेगेटिविटी दर्शाता है। बात करें मंथली चार्ट पे तो मंथली चार्ट पे फाइव ईएमए के ऊपर है, मगर थर्टीन ईएमए का सपोर्ट लेता हुआ हमको दिख रहा है बैंक NIFTY. इसके पहले भी थर्टीन ईएमए के बहुत बहुत बार सपोर्ट लेने के बाद बैंक NIFTY में बाउंस हमको देखने मिला। हम लोग ये, ये चेक कर सकते हैं, एक दिसंबर 2016, 2 जनवरी 2017, उसी तरीके से 1 मार्च 2018, यहाँ पे 2 अप्रैल 2018, मतलब ये देख सकते हैं किस तरीके से थर्टीन ईएमए का सपोर्ट लेके NIFTY, बैंक NIFTY में हमको बाउंस देखने के लिए मिला। तो आगे भी ये चांसेस हैं कि बैंक NIFTY यहाँ से बाउंस हो सकती है। ओवरऑल देखें NIFTY और बैंक NIFTY तो एक वापस हायर लो स्टैब्लिश करने की कोशिश कर सकता है NIFTY और बैंक NIFTY, और वहां से हम लोग एक बाइंग पोजीशंस देख सकते हैं, बना सकते हैं अच्छे स्टॉक्स में, और हम लोग कोशिश करेंगे आपको अपडेट करने की कि हम पोजीशंस कहाँ बना रहे हैं। अब बात करते हैं एनएसई की साइड पे क्या रहा मार्केट, कौन सी कंपनी प्लस रही, कौन सी कंपनी माइनस रही। देखें तो उन्नीस पॉइंट नाइनटीन पॉइंट सिक्स फाइव, उन्नीस पॉइंट माइनस रहा zero point double one percent, उन्नीस कंपनियां प्लस रही और इकतीस कंपनियां माइनस रही NIFTY की। Eicher motor, Bajaj auto, Sun Pharma, Divi's lab, IndusInd bank ये बढ़ने वाले शेयर्स में रहे। गिरने वाले शेयर्स में SBI, ITC, Coal India, Grasim और एनटीपीसी रहे। मोस्ट एक्टिव शेयर्स अगर आज देखें तो रिलायंस, सुप्रिया, सन फार्मा, इन्फोसिस ये सब बढ़ने वाले सबसे ज़्यादा वैल्यू की ट्रेड हुई है इसमें। और क्वांटिटी ट्रेड कहें तो Idea, JP power, Suzlon, Inventure, Yes bank ये सब में सबसे ज़्यादा क्वांटिटी ट्रेड हुई है। अगर हम आपको थोड़ा सा भी stock market के बारे में अपडेट कर पा रहे हैं, कुछ बता पा रहे हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें इस वीडियो को अपने फ्रेंड और रिलेटिव के साथ कि वो भी stock market के मूवमेंट को बेहतर तरीके से समझ सकें। नमस्कार, धन्यवाद।